आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करने और पर्यावरण को सहेजने के प्रति सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल काफी गंभीर हैं। उन्होंने आगरा में अपनी उपस्थिति के दौरान हर दिन एक पौधा रोपने का व्रत लिया है।
सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल पर्यावरण के प्रति बेहद ही संवेदनशील हैं। उन्होंने गुरुवार को अपने आवास के सामने स्थित पार्क में नीम का पौधा रोपा। इस दौरान सांसद ने अपने आवास पर मौजूद लोगों को वृक्षारोपण के लिए प्रेरित भी किया। सांसद का कहना था कि हम आगामी पीढ़ी के लिए पौधा जरूर रोपें। आपको बता दें कि सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने हर दिन एक पौधा रोपने का व्रत लिया है। वे आगरा में होने पर हर रोज एक पौधा जरूर रोपते हैं।
कल उधर गया था मैं एतमादपुर की तरफ, तो जो यमुना जी पर नर्सरी है, दस नीम के पेड़ खरीद के लाए थे। तो ये अब जीवन का एक ध्येय बना लिया है। राजनीति तो चलेगी, राजनीति कभी चौबीस घंटे नहीं चलती है और जो कहते हैं वो झूठ बोलते हैं। लेकिन राजनीति के साथ साथ ये खाली समाज सेवा भी नहीं होनी चाहिए और खाली राजनीति भी नहीं होनी चाहिए, दोनों का मिश्रण होना चाहिए और समाज सेवा की पगडंडी राष्ट्रीय राजनीति के राजमार्ग पर पहुंचती हैं। तो आज नीम के पेड़ लगा रहे हैं और ये पर्यावरण के लिए बहुत अच्छी है। हम बहुत परेशान हैं कि अपने अजन्मे नातियों को हम सोना चांदी हीरे जवाहरात दुकान मकान प्लॉट एफडी आरडी के बारे में सोचते हैं, लेकिन हमें ये भी सोचना चाहिए कि आज से बीस साल तीस साल या चालीस साल बाद हम आगरा को पर्यावरण कैसा छोड़ के जाएंगे, ऑक्सीजन कितनी होगी, वाटर हार्वेस्टिंग क्या होगी, ग्लोबल वार्मिंग की क्या पोजीशन होगी, ओजोन लेयर की क्या पोजीशन होगी। तो हमें ये भी चिंता करनी चाहिए कि अपने आने वाले लोगों को संपत्ति के स्थान स्थानांतरण के साथ साथ उत्तम पर्यावरण भी हमें देना चाहिए। तो अब हमने जीवन का ध्येय बना लिया। आप जिस मशीन को देख रहे हैं इसको हम लोगों ने ख़रीदा है और प्रतिदिन चाहे एक पेड़ लगाएं लेकिन वृक्षारोपण जरूर करेंगे। अगर अपने शहर में हैं तो उस दिन प्लांटेशन जरूर करेंगे।
इस समय समूचा विश्व ग्लोबल वार्मिंग से जूझ रहा है। पर्यावरण को सहेजने और प्रदूषण मुक्त वातावरण के लिए हरियाली का होना बेहद जरूरी है। ग्लोबल वार्मिंग का आलम यह है कि भारत की सुप्रीम अदालत ने भी वृक्षारोपण को अहम मानते हुए किसी भी योजना में पेड़ों की कटाई के लिए दस गुने पेड़ लगाने की शर्त रखी है। Vijay Baghel, Sea News, Agra.